हेलो my dear students, तो कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो बच्चों, ये वीडियो थोड़ा सा लेट आ रहा है। Energy conservation के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपको बताने वाला हूं। थोड़ा सा टेक्निकल फॉल्ट था तो वीडियो नहीं बना पा रहा था मैं, कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, लेकिन अभी सब कुछ ठीक है। तो जल्दी से आप लोग कॉपी पेन अपना उठाइए और टॉपिक्स नोट करने शुरू कीजिए। चैप्टर वन से आपके जो टॉपिक होने वाला है, चैप्टर वन का जो आपका टॉपिक है बच्चों, चैप्टर वाइज मैं बताऊंगा और ये टॉपिक्स आपको पढ़ के ही जाने हैं इन एनी कंडीशन, ठीक है। अभी एक रात का आपके पास टाइम है पूरा, ठीक है। तो चैप्टर वन में कौन-कौन से टॉपिक्स आपके होने वाले हैं? सबसे पहला टॉपिक जो आपका होगा वो होगा एनर्जी। तो एनर्जी के बारे में आपको कंप्लीट कंसेप्ट एनर्जी का पढ़ के जाना है, इसकी डेफिनेशन पढ़ के जानी है, ठीक है। उसके बाद इसमें ही आपको विंड एनर्जी पढ़ लेनी है। विंड एनर्जी, अगर कुछ, अ, डिस्टर्बेंस बच्चों बाहर से आए तो प्लीज मैनेज करना, टॉपिक्स पे ध्यान देना। अ, मैं दिन में वीडियो बना रहा हूं तो शायद कुछ डिस्टर्बेंस आ सकता है, ठीक है, अदरवाइज मैं कोशिश करूंगा ना आए। दूसरा, renewable non renewable energy, renewable and non renewable energy, renewable and non renewable energy, ये टॉपिक भी आपको कंप्लीट पढ़ के जाना है अच्छे से। उसके बाद एनर्जी क्राइसिस, एनर्जी क्राइसिस जो आपका ये टॉपिक है यह भी आपको कंप्लीट पढ़ के जाना है। उसके बाद फोर्थ टॉपिक इसमें आएगा क्लासिफिकेशन, एनर्जी के क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन को अच्छे से पढ़ के जाइएगा, ठीक है। अब सेकंड टॉपिक जो आपका इसमें होने वाला है वो है विंडमिल्स, ठीक है। विंडमिल्स चैप्टर वन का ही टॉपिक है ये भी, विंडमिल्स। तो विंडमिल्स क्या होती हैं विंडमिल्स, वो चक्की के बारे में पढ़ के जाना और उनके टाइप्स भी पढ़ के जाना साथ में, ठीक है। यहां से भी क्वेश्चंस आपका बन जाता है बच्चों। तीसरा और लास्ट टॉपिक है फर्स्ट चैप्टर का, conventional energy, conventional energy and non conventional energy. तो कन्वेंशनल एनर्जी और नॉन कन्वेंशनल एनर्जी दोनों पढ़ के जाना। इसमें एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि what is the difference between conventional energy and non conventional energy. तो एक क्वेश्चन यहां से भी बन जाता है कि इनके बीच का डिफरेंस बताइए, ये भी एक क्वेश्चन में पूछ लेता है, अदरवाइज इनको अलग-अलग भी इनकी परिभाषाएं पूछ लेता है। यहां पे आपका चैप्टर वन फिनिश हो जाता है, ठीक है। अब चैप्टर टू के टॉपिक्स जल्दी से नोट करते जाइए आप लोग। चैप्टर टू, चैप्टर टू का जो पहला टॉपिक है बच्चों आपका, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, energy conservation.
Energy conservation, ऊर्जा का संरक्षण, कंजर्वेशन, इसको पढ़ के जाना, इसकी डेफिनेशन, उसका कंप्लीट कंसेप्ट पढ़ के जाना, ठीक है। उसके बाद EC act, energy conservation act आपको पढ़ के जाना है 2001 और 2010 दोनों, 2001 एंड 2010, 2010 दोनों ही आपको पढ़ के जाने हैं, ठीक है। मुझे खुद अभी क्या हो रहा था ना कि मुझे खुद अभी ऐसा लग रहा था मैं बहुत ज़्यादा लेट हो गया हूँ टॉपिक्स बताने में, और मैं सच में लेट हूँ, लेकिन थोड़ा सा बच्चों मैनेज करना प्लीज़, बस पढ़ लेना इसको, ठीक है। एक रात है, वन नाइट फाइट है, आज कमर कस लो, कल को ये एग्जाम आपका बहुत अच्छा जाएगा। उसके बाद energy efficiency, energy efficiency, energy efficiency भी आपको पढ़ के जानी है, ठीक है। ऊर्जा दक्षता, तो ऊर्जा दक्षता के बारे में भी अच्छे से पढ़ के आप लोग जाएँगे। फोर्थ टॉपिक आपका five star, five star rating, जो आपने देखी होगी फाइव स्टार रेटिंग लिखी रहती है, तो फाइव स्टार रेटिंग से क्या मतलब होता है, फाइव स्टार रेटिंग क्या होती है, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसको भी आप अच्छे से पढ़ के जाएँगे। उसके बाद गवर्नमेंट स्कीम्स क्या है energy conservation की, कुछ एक दो गवर्नमेंट स्कीम्स देख करके जाइएगा। Government schemes in energy conservation, तो कौन कौन सी गवर्नमेंट स्कीम्स है energy conservation के लिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से एक बन जाता है, ठीक है। उसके बाद डायरेक्ट एनर्जी सेविंग और indirect energy saving. Direct energy saving क्या है, direct energy saving and indirect energy saving, indirect energy saving, तो ये भी टॉपिक आपको पढ़ के जाना है और यहां पे आपका सेकंड चैप्टर भी फिनिश हो जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके सेकंड चैप्टर के। इसके अलावा आप जो पढ़ना चाहें पढ़िएगा, लेकिन मैं आपको ये एडवाइस करूंगा सबसे पहले इनको पढ़िएगा भाई, ठीक है। एग्जाम में हो सकता है यही आपको रखे हुए मिल जाए। उसके बाद चैप्टर नंबर थ्री, मैं बहुत स्पीडली पढ़ा रहा हूं कि बस किसी तरह आप तक ये टॉपिक्स पहुंच जाएं। चैप्टर नंबर थर्ड ट्रांसफॉर्मर, पहला टॉपिक इसमें है ट्रांसफॉर्मर, जो आपको पढ़ के जाना है अच्छे से। तो स्टेप अप स्टेप डाउन दोनों ट्रांसफॉर्मर अच्छे से पढ़ के जाना, ठीक है। इसके टाइप्स और इसकी डेफिनेशन, यानी कि इसकी परिभाषा, डेफिनेशन हो गई इसकी परिभाषा और इसके प्रकार, दोनों ही चीजें आप अच्छे से पढ़ के जाएंगे ट्रांसफॉर्मर की। उसके बाद सेकंड नंबर पे आएगा मोटर, दूसरा टॉपिक है आपका मोटर, ठीक है। मोटर को अच्छे से पढ़ के जाना है हर बच्चे को, इसकी डेफिनेशन, इसके टाइप्स, इसकी एडवांटेज, इसके डिसएडवांटेज, सारी चीजें पढ़ के जाना। डेफिनेशन भी पढ़ के जानेंगे, टाइप्स भी पढ़ के जाएंगे, इसके लाभ एडवांटेजेस, इसकी हानियां डिसएडवांटेजेस, तो सारी चीजें आपको पढ़ के जानी है इसकी, ठीक है। उसके बाद आता है third question, write the equation of mechanical power generated by the motor. ये एक इक्वेशन है, write the equation Write the equation of mechanical power, write the equation of mechanical power generated by the motor. Book में मिल जाएगी आपको ये, generated by the motor. Exam में पूछ लेता है डायरेक्टली आपसे। चैप्टर थ्री में आप देखेंगे तो ये डायरेक्टली आपको मिल जाएगी। फिफ्थ, फोर्थ टॉपिक है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। फोर्थ टॉपिक है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो डिस्ट्रीब्यूशन की सिस्टम की परिभाषा और इसके टाइप्स दोनों पढ़ के जाएँगे, ठीक है, इसकी डेफिनेशन और इसके टाइप्स। उसके बाद फिफ्थ टॉपिक क्या होगा अभी बताता हूं मैं आपको। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम तक हो गया आपका। अब चैप्टर थर्ड का ही फिफ्थ टॉपिक है ये पावर फैक्टर। पावर फैक्टर, तो पावर फैक्टर क्या है, इसकी डेफिनेशन, सबसे पहले इसकी परिभाषा आपको पढ़ के जानी है, ठीक है, इसके एडवांटेज, इसके लाभ, एडवांटेज और इसके डिसएडवांटेज, यानी कि लाभ और हानियाँ, ये सारी आपको पढ़ के जानी है पावर फैक्टर की। पावर फैक्टर के बाद एक टॉपिक आता है आपका सिक्स्थ नंबर का, खाली पावर, ठीक है, तो पावर आपको कंप्लीट कंसेप्ट पावर का पढ़ के जाना है, डेफिनेशन भी, टाइप्स भी। उसके बाद simple rate tariff, simple rate tariff, simple rate tariff आपको पढ़ के जाना है बच्चों, ठीक है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका सिंपल रेट टैरिफ। तो ये सात टॉपिक अगर आप चैप्टर थर्ड में पढ़ लेते हैं आपका चैप्टर थर्ड फिनिश हो जाएगा। अब बात करेंगे चैप्टर नंबर फोर की बच्चों। तो चैप्टर नंबर फोर का पहला टॉपिक है आपका vacuum pump. Vacuum pump, vacuum pump पूरा ही आपको पढ़ के जाना है, इसके यूजेस से क्वेश्चन बनता है और इसके लॉसेस क्या क्या इसमें लॉसेस है उससे भी क्वेश्चन बनता है आपका, ठीक है। दूसरा रेफ्रिजरेशन, रेफ्रिजरेशन, ठीक है। तीसरा टॉपिक है आपका वेंटिलेशन। तो ये सब आपको वन बाय वन पढ़ के जाने हैं बच्चों। चौथा टॉपिक है air conditioning, AC, air conditioning, air conditioning भी आपको पूरा पढ़ के जाना है, ठीक है। फिफ्थ टॉपिक है आपका कंप्रेसर, ठीक है, power of pump, fifth topic लिख लो पावर ऑफ पंप, उसके बाद कंप्रेसर, पावर ऑफ पंप, Then compressor, compressor भी आपको पूरा पढ़ के जाना है, ठीक है। उसके बाद कंप्रेसर की डेफिनेशन हो गई, कंप्रेसर के टाइप्स हो गए। सेवेंथ टॉपिक इसमें आपका रहेगा लीकेज। सेवेंथ टॉपिक रहेगा लीकेज। तो लीकेज की का पूरा पढ़ के जाएँगे आप लोग। यहाँ पे फोर्थ टॉपिक, फोर्थ चैप्टर आपका फिनिश हो जाएगा, आपने इतना पढ़ लिया तो। फिर मैं बात करता हूं फिफ्थ चैप्टर की। फिफ्थ चैप्टर में क्या-क्या पढ़ के जाना है आपको। अब बात करेंगे फिफ्थ चैप्टर की। फिफ्थ चैप्टर में पहला टॉपिक है आपका लक्स। ये वो वाला लक्स नहीं है, लक्स साबुन, सोप नहीं है ये, एक टॉपिक है आपका। तो लक्स के बारे में पूरा पढ़ के जाना, ठीक है। फ्लेम मेकर, दूसरा है फ्लेम मेकर, फ्लेम मेकर। तीसरा टॉपिक है आपका arc lamp, arc lamp, arc lamp पूरा पढ़ के जाना है आपको। फोर्थ टॉपिक है energy efficient lighting, energy efficient lighting, energy efficient lighting. Fifth topic आपका होने वाला है CFL, CFL, CFL। Six topic है एलईडी, लाइट एमिटिंग डायोड, ठीक है, दोनों पढ़ के जाने हैं। और सेवेंथ टॉपिक है आपका हेलोजन लैंप, हेलोजन लैंप। तो हेलोजन लैंप भी आपको पूरा पढ़ के जाना है। तो ये सात टॉपिक है आपके फिफ्थ चैप्टर के, आपको अच्छे से पढ़ के जाने हैं ये सात के सात टॉपिक, ठीक है। उसके बाद सिक्स चैप्टर की बात करेंगे कि सिक्स चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स हमें पढ़ के जाने हैं। सिक्स चैप्टर, तो सिक्स चैप्टर में आपका होगा सबसे पहले हीट एनर्जी। पहला टॉपिक है हीट एनर्जी, जो आपको पूरा पढ़ के जाना है, हीट एनर्जी। दूसरा टॉपिक आपका होने वाला है unit of energy, unit of energy, ठीक है। तीसरा टॉपिक आपका जिससे क्वेश्चन बनता है बॉयलर, बॉयलर, इसकी डेफिनेशन भी और बॉयलर के टाइप्स भी दोनों। उसके बाद कूलिंग टॉवर, फोर्थ टॉपिक है आपका कूलिंग टॉवर। कूलिंग टॉवर आपको अच्छे से पढ़ के जाना है, पूरा ही टॉपिक। यहां पे आपका सिक्स चैप्टर फिनिश हो जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके सिक्स चैप्टर के जो आपको पढ़ के जाने हैं। अब मैं बात करूंगा सेवेंथ चैप्टर की। तो सेवेंथ चैप्टर के मैं बता देता हूं आपको कौन-कौन से टॉपिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, जो आपको पढ़ के ही जाने हैं। सबसे पहले ईसीबीसी, सेवेंथ चैप्टर का पहला टॉपिक है ईसीबीसी, और ईसीबीसी और लास्ट टॉपिक भी यही है। तो इसकी फुल फॉर्म, इसका पर्पस, ठीक है, इसकी डेफिनेशन क्या है, परिभाषा, इसकी फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, और इसका पर्पस क्या है, क्या जरूरत है इसकी। ये तीनों टॉपिक आप पढ़ के जाएंगे। इसी बीसी चैप्टर नंबर सेवन से पूछ लिया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब बात करेंगे चैप्टर नंबर एट की। इतनी स्पीडली किसी टीचर ने अभी तक टॉपिक नहीं बताए होंगे, ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनने वाला है। <laughs> पूरी बुक दस मिनट में खत्म। एट, वेस्ट हीट के जो स्रोत कौन कौन से हैं, जो वेस्ट हीट है हमारी उसके स्रोत क्या क्या हैं। तो वेस्ट हीट के बारे में आपको पूरा पढ़ के जाना है बच्चों। यहां से क्वेश्चन बनता है इसके क्या क्या स्रोत हैं, ठीक है। मैं पता नहीं स्रोत सही वर्ड बोल रहा हूं या नहीं बोल रहा हूं हिंदी में। बेसिकली इसकी सोर्सेस क्या क्या है वेस्ट हीट की। तो वेस्ट हीट का पूरा पढ़ के जाना है कंसेप्ट, यहां से क्वेश्चन बनता है। को जनरेशन मेथड दूसरा टॉपिक है, को जनरेशन मेथड। तो को जनरेशन मेथड आप अच्छे से पढ़ के जाएंगे बच्चों पूरा। को जनरेशन मेथड के बाद तीसरा टॉपिक है आपका कचरे द्वारा विद्युत ऊर्जा उत्पादन का क्या लाभ है। जो कचरे, जो हमारा वेस्ट होता है, वेस्ट से जो आपका वेस्ट से जो एनर्जी बनती है, एनर्जी बनती है, वेस्ट से जो एनर्जी बनती है उसका क्या लाभ है, उसका क्या लाभ है। तो ये लाभ आपको पढ़ के जाने हैं सारे। पूछ रहा है आपसे कि जो वेस्ट से, कूड़े से जो हम एनर्जी बना रहे हैं उसके क्या लाभ है, वो आपको पढ़ के जाने हैं पूरे। उसका heat recovery unit, fourth topic है हीट रिकवरी यूनिट। अगर बाहर से आवाज आ रही होगी तो प्लीज उसको इग्नोर कर देना। अभी अभी हमारा एग्जाम पर फोकस होना चाहिए, टॉपिक पर फोकस होना चाहिए, ठीक है। पड़ोसियों के बच्चे नहीं मानते, उनको इग्नोर कर देना चाहिए। अब चैप्टर नंबर नाइन होने वाला है आपका बच्चों। जब मेरे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आपके ऊपर भी नहीं पड़ना चाहिए। बस टॉपिक पर ध्यान दो, अपने टारगेट पर ध्यान दो, और तुम लोग कर सकते हो यार, कर सकते हो। पच्चीस तीस टॉपिक है ना, एक रात में फोड़ो इसको यार, पूरा एग्जाम हो जाएगा आराम से। How to save energy in kitchen, पहला टॉपिक इसमें होने वाला है how to save energy, क्योंकि ये पूरा जो चैप्टर है आपका वो सेव पर ही है, एनर्जी को कैसे सेव करें। तो how to save energy in kitchen पे पूछ सकता है आपसे, आपसे टीवी पूछ सकता है, आपसे एसी पूछ सकता है, आपसे व्हीकल पूछ सकता है, किसी पे भी क्वेश्चन बन सकता है कि एनर्जी को कैसे सेव करें किचन में, टीवी पे, एसी में, व्हीकल में। तो आप कहीं से भी क्या करेंगे, इसको लिख के जाएंगे। उस, उसके बाद ऊर्जा ऑडिट क्या है, ऊर्जा एनर्जी ऑडिट क्या है, तो एनर्जी ऑडिट आपको पढ़ के जाना है बच्चों पूरा। ऊर्जा ऑडिट क्या है, ये एनर्जी ऑडिट पूरा पढ़ के जाना है। और इतने टॉपिक्स आप लोग प्लीज अच्छे से पढ़ लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, लाइक कर दीजिए। आगे भी मैं मैकेनिकल के बहुत सारे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाने वाला हूं, और मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए सी you, bye bye.